हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है Bt cotton और Bt cotton की शुरुआत करते हैं इसकी history के साथ। 1993 में यूनाइटेड स्टेट्स ने इन्हें दी परमिशन, किसके लिए? It is approved for field trial in agriculture, की आप इसे फील्ड में एग्रीकल्चर के लिए ट्रायल कर सकते हैं कि ये इफेक्टिव है या नहीं है। और इसके बाद आए रिजल्ट काफ़ी पॉजिटिव, और पॉजिटिव आने पर 1995 में इसे अप्रूव किया for commercial use in United States. और यूनाइटेड स्टेट्स में 1995 में अप्रूव करने के बाद ये इंडिया में एंटर होती है 2002, 2003 में। और जैसे ही ये भारत में एंटर होती है, और एंटर करने वाली दो कंपनी थी, एक तो इसकी डेवलपर कंपनी, कौन सी? मोनसांटो कंपनी, जिन्होंने इससे डेवलप किया था, और साथ में एक इंडियन कंपनी और थी माहिको। और इन दोनों के जो जॉइंट वेंचर से इंट्रोड्यूस होती है इंडिया में, लेकिन शुरुआत में होता है इसका विरोध, लेकिन उसके बाद में इसे सक्सेसफुली कल्टीवेट किया जाने लगा। इसके विरोध के कुछ रीजन थे, जैसे स्पिरिचुअल, कि हम किसी तरह का कोई चेंज किसी में नहीं कर सकते हैं या हम परमिशन नहीं देंगे। और इसके साथ साथ इसका विरोध किया जाने लगा किस लिए कि अगर Bt cotton सपोज हमने ग्रो किया तो कहीं ऐसा ना हो जो इंसेक्ट अभी ग्रो होते हैं वो इसके अगेंस्ट रेजिस्टेंट हो जाएं, मीन्स कि फ्यूचर में हम इन इंसेक्ट को किसी और चीज़ से भी कंट्रोल ना कर सकें। और सेकंड एक रीजन और था विरोध करने का, वो था कि जो सीड है कॉटन के वो every year should be purchase from developer company, कि आपको हर बार हर साल डेवलपर कंपनी मोनसांटो और जो इंडियन कंपनी थी माहिको, दोनों के जॉइंट वेंचर जो हुआ था उससे इसके सीड खरीदने हैं। तो हम टॉपिक की शुरुआत करते हैं कि मोस्ट कन्वेंशनल इंसेक्टिसाइड्स, जो मोस्ट कॉमन इंसेक्टिसाइड्स हैं वो है पायरेथ्रोइड्स और ऑर्गेनोफॉस्फेट। और ये कैसे हैं? नॉन स्पेसिफिक हैं, मींस इंसेक्ट को तो किल करते हैं लेकिन पर्टिकुलर किसी इंसेक्ट्स को किल करेंगे ऐसा इन पर लागू नहीं होता है, क्योंकि ये कैसे हैं? ब्रॉड स्पेक्ट्रम इंसेक्ट हैं। इंसेक्ट को किल करना है मींस किल करना है, चाहे वो प्लांट्स को खाने वाले हों या फिर वो पॉलिनेटिंग एजेंट्स हों। इसका मीनिंग यह हुआ कि जो इंसेक्टिसाइड्स हम यूज करते हैं वो हमारे यूजफुल इंसेक्ट्स को भी किल करता है। और यूजफुल इंसेक्ट को ही किल नहीं करते, साथ में they cause side effect in crops and also in animals including human को भी साइड इफेक्ट कॉज करते हैं। अब सवाल आता है कि इंसेक्टिसाइड कैसा होना चाहिए। तो इंसेक्टिसाइड होना चाहिए आइडियल, और आइडियल इंसेक्टिसाइड कैसा होता है? It should be specific to insect. कैसा होना चाहिए? It should be specific to insect, means ये पर्टिकुलर किसी इंसेक्ट को ही किल करे, किसी अननोन या अदर इंसेक्ट पर एप्लीकेबल ना हो। Second, it should be biodegradable, कि आज हमने क्रॉप पे यूज किया, यूज करने के कुछ दिन बाद में ये बायोडिग्रेडेबल होना चाहिए, मीन्स लॉन्ग टाइम परसिस्ट नहीं होना चाहिए, जैसे कि कुछ होते हैं लाइक डीडीटी, ये कोज करता है बायो मैग्निफिकेशन और जो कि हार्म करता है human as well as insect को। प्रेजेंट में कोई आइडियल इंसेक्टिसाइड्स तो नहीं है, लेकिन it is very close to ideal insecticide की बेसिलस थुरिंजिएंसिस एक बैक्टीरिया है और ये काफ़ी हद तक आइडियल इंसेक्टिसाइड के फॉर्म में काम करता है। तो हम आपको बताते चलें कि जो बेसिलस थुरिंजिएंसिस है एक बैक्टीरिया है और बैक्टीरिया में थुरिंजिएंसिस जो स्पीसीज का जो नाम है वो लिया गया है किससे, एक जर्मन टाउन से। और जर्मन टाउन कौन सा है, वो है थुरिंजिया। और थुरिंजिया को सेलेक्ट करने के पीछे लॉजिक ये था कि यहाँ पर मिलते थे बहुत ज़्यादा इंसेक्ट, और बेसिलस थुरिंजिएंसिस क्या करता है, इंसेक्ट को करता है किल। इंसेक्ट प्लांट्स को तो ईट करते ही हैं, प्लांट्स के साथ साथ occasionally they also eat bacteria. तो होता क्या है कि जब बैक्टीरिया को ईट करते हैं तो बैक्टीरिया में डेवलप होता है self defence system against insect, और वो किस में डेवलप हुआ, बेसिलस थुरिंजिएंसिस में। बेसिलस थुरिंजिएंसिस तो ये बैक्टीरिया है जो प्रोड्यूस करता है बीटी टॉक्सिन। तो इस केस में हम करते क्या है कि जो टॉक्सिक जीन है, सपोज ये है हमारे पास में क्रोमोसोम बेसिलस थुरिंजिएंसिस का, और इसका पर्टिकुलर ये क्रोमोसोम ये प्रोवाइड कराता है इंसेक्टिसाइडल प्रॉपर्टी। तो इस केस में हम करेंगे क्या कि इस पर्टिकुलर जीन को करते हैं यहाँ से रिमूव और इसे इंसर्ट करते हैं हम कॉटन सीड में, और कॉटन सीड में इंसर्ट करने पर जो इंसेक्टिसाइडल प्रॉपर्टी जो ये बैक्टीरिया रिप्रेजेंट कर रहा था, अब वो कौन रिप्रेजेंट करता है, कॉटन। तो इस वजह से BT it is a best bio pesticide. Present में BT gene already inserted in many crops, for example cotton, corn, rice, tomato, potato, soybean, brinjal etcetera.
अर्थ पर लगभग 12 लाख स्पीसीज हैं किसकी? एनिमल्स की, और 12 लाख में से 9 लाख बिलोंग करती हैं किसको? इंसेक्ट को। तो इंसेक्ट के कुछ ऑर्डर्स हैं, for example Lepidoptera, budworm and army worm, इनके अगेंस्ट Bt cotton इफेक्टिव है। कोलियोप्टेरा ऑर्डर, इसमें है बीटल्स के अगेंस्ट, और डिप्टेरा, इसमें है फ्लाइज एंड मॉस्किटोज के अगेंस्ट Bt cotton कैसा है? इफेक्टिव है। और ये करता क्या है? ये प्रोड्यूस करता है प्रोटीन, किस फॉर्म में? क्रिस्टल फॉर्म में। और क्रिस्टल फॉर्म का जो प्रोटीन है ये होता है टॉक्सिक और ये बनाता है इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन। अब सवाल ये आता है कि बीटी टॉक्सिन प्रोटीन किस तरह से एक्टिवेट होता है। तो लर्नर्स हम करते क्या है कि जो भी हमारा जीन है एंडोटॉक्सिन जीन, इसे इंट्रोड्यूस करते हैं हम किस में? इन कॉटन। फॉर एग्जांपल हमने किया इसे इंट्रोड्यूस कॉटन में, तो कॉटन का जो पौधा होगा उस पर अटैक कौन करता है? इंसेक्ट। और इंसेक्ट अटैक करने पर ये कंज्यूम करते हैं इसकी लीव्स को। तो यहाँ तक तो ठीक है कि इंसेक्ट ने लीव्स खा ली, तो इंसेक्ट लीव्स को खाते ही डाई नहीं होता है। तो होता क्या है कि ये जो लीव्स हैं ये कहाँ पहुँचती हैं? ये पहुँचती हैं उसकी गट में। और गट में क्या होगा? ये होती है डाइजेस्ट, और डाइजेस्ट होने पर जो इनएक्टिव टॉक्सिन है ये कन्वर्ट होता है एक्टिव फॉर्म में due to alkaline pH of the gut. और जैसे ही ये एक्टिव होगा तो एक्टिवेटेड टॉक्सिन ये क्या काम करता है? ये बाइंड होता है to the surface of mid gut epithelial cell. तो मिड गट, गट होती है एक तरह से इंटेस्टाइन, और इंटेस्टाइन में ये क्या होता है? एक्टिवेट होता है। तो एक्टिवेट होने के साथ साथ ये क्रिएट करता है पोर, साथ में कॉज करता है स्वेलिंग। पोर और स्वेलिंग होती है इंटेस्टाइन में, और इंटेस्टाइन में स्वेलिंग होने पर इसका क्या होगा? सेल का लाइसिस। और जब किसी इंसेक्ट की इंटेस्टाइन का लाइसिस होगा तो ये क्या होगा? It cause death of the insect. और इस तरह से हम करते हैं इंसेक्ट को control without use of any insecticide. अब सवाल ये आता है कि हमें कौन सा जीन इंसर्ट करना है कॉटन में। तो हमें करना क्या है कि जो हमारा टारगेट इंसेक्ट है उस टारगेट इंसेक्ट के अकॉर्डिंग हमें पर्टिकुलर जीन को करना है इंसर्ट, किसमें? कॉटन या फिर अदर किसी क्रॉप में। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास में जीन है cry वन ए सी और ये इफेक्टिव है कॉटन बुलवॉर्म के। Cry सेकंड ए बी ये इफेक्टिव है कॉटन बुलवॉर्म के, और cry वन ए बी ये इफेक्टिव है कॉर्न बोरर के। तो लर्नर्स, इसमें जो cry है वो टू टाइप से लिखते हैं, एक में तो सी होता है कैपिटल, एक में सी होता है स्मॉल लेटर में। तो इसका सिंपल सा मीनिंग है कि जो कैपिटल सी है ये इंडिकेट करता है टॉक्सिन प्रोटीन को, और जो स्मॉल लेटर में है ये रिप्रेजेंट करता है जीन को। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो हमने जीन लिखे हैं इन सभी का जो सी है वो कैसा है, स्मॉल लेटर में है। It means ये क्या है, ये है जीन। और अगर हम इसे लिखते इस तरह से cry वन ए सी तो इसका मीनिंग होता है ये क्या है, ये है प्रोटीन। और यहाँ पर cry का मीनिंग होता है क्रिस्टल प्रोटीन, क्योंकि ये क्या बनाता है, ये बनाता है क्रिस्टल्स, और इस वजह से इस प्रोटीन को कहा जाता है cry प्रोटीन। इसी के साथ हमारा ये टॉपिक होता है यहाँ पर समाप्त। आप अदर वीडियोस के लिए हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हैं। Thanks for watching. Please like, share and subscribe our channel Biology Academy. Thank you.